हमें x minus 1 से इस पॉलिनोमियल को डिवाइड करना है। तो हम क्या करेंगे कि एक एक करके इन सबको ख़त्म करेंगे। जैसे पहले हम x cube को पकड़ेंगे और इसको ख़त्म करेंगे, उसके बाद 23x square को ऐसे कर एक एक करके हम ख़त्म करते जाएंगे। जैसे अगर मुझे x cube को मारना है तो मुझे यहाँ क्या लिखना होगा, जैसे अगर मैं यहाँ x लिखूँ तो ये x इससे मल्टीप्लाई होगा और x square हो जाएगा, x into x x square. तो ये x square x cube को नहीं मार पाएगा, है ना। इसीलिए जब हम यहाँ x square लिखेंगे तो ये x square x से मल्टीप्लाई होगा और यहाँ क्या आएगा, x square into x x cube, है ना, और x square into minus 1 minus x square. अब देखो ये x cube जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, हमें घटाना होता है डिवाइड में, है ना, इसको घटाएंगे तो यहाँ प्लस है, x cube plus का है जिसका साइन चेंज हो जाएगा, यहाँ माइनस हो जाएगा। ये x square minus का है तो ये प्लस हो जाएगा, हमें बस साइन चेंज कर देना है घटाने के लिए इसको। तो प्लस के x cube ने माइनस के x cube को मार दिया, तो यहाँ क्या बचा, माइनस 23, ये तो खत्म हो गया। अब देखो माइनस 23 एक्स स्क्वायर में से जब एक्स स्क्वायर गया, है ना, माइनस का 23 एक्स स्क्वायर है और ये प्लस का एक्स स्क्वायर है, तो इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे, घटाएंगे, तो यहाँ कितना बचेगा, माइनस 22 एक्स स्क्वायर, है ना। फिर ऊपर से ये तुरंत कूद के नीचे उतर जाएगा 142x, तो प्लस का 142x ये ऊपर से आ गया, जैसे सिंपल डिवीजन में होता है। अब हमें इसको देखो, इस पर फोकस करना है, इसको ख़त्म करना है। तो अगर हम यहाँ क्या लिखेंगे, अगर मैं यहाँ 22x लिखूँ, सिर्फ अगर 22 लिखूँ तो 22x से मल्टीप्लाई होकर 22x आएगा, जो कि इसको ख़त्म नहीं कर पाएगा। इसको ख़त्म करने के लिए मुझे 22x square चाहिए, तो यहाँ मुझे x भी लिखना पड़ेगा इसके बगल में। तो अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करूँ 22x को x से, तो यहाँ आएगा 22x square. अब लेकिन क्वेश्चन ये है कि यहाँ प्लस का लिखें या माइनस का लिखें, तो उसके लिए हमें ये ध्यान रखना है कि जो साइन यहाँ पे है इसका, हमें वही साइन लिखना है। जैसे ये माइनस है तो यहाँ माइनस ही लिखना होगा, क्यों? क्योंकि 22x को माइनस 22x को जब हम x से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ आएगा माइनस 22x square, है ना, और यहाँ क्या आएगा माइनस 22x into minus 1, तो ये प्लस का 122x आएगा, वो 22x ऐसे। अब हम जब सब्ट्रैक्ट करेंगे, घटाएंगे, तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, इसीलिए हमने यहाँ माइनस का लिखा है, क्योंकि यहाँ जब घटाना है हमें तो इसका साइन चेंज करना होगा, तो माइनस हो जाएगा प्लस और ये प्लस हो जाएगा माइनस। अगर यहाँ प्लस का 22x लिख देते गलती से, तो यहाँ पे क्या आता, प्लस का 22x square आ जाता।
है ना। और जब हम साइन चेंज कर देते तो यहाँ माइनस आ जाता जो कि नहीं कट पाता, क्योंकि इसको मारने के लिए हमें ये माइनस का चाहिए, यहाँ प्लस चाहिए। जब घटाने के बाद यहाँ पे प्लस होना पड़ेगा, जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये माइनस प्लस हो गया और ये प्लस माइनस हो गया। अब माइनस के 22x square ने प्लस के 22x square को मार दिया और यहाँ कितना बचा, 142x में से माइनस का 22x गया, कितना बचा, प्लस का कितना बचा, 120x, है ना। 142 आर्म में से 22 आर्म चला गया तो कितना बचा, 120 आर्म, है ना। यहाँ फिर ये उतर गया है नीचे आके जल्दी से, माइनस का 120 ऐसे। अब यहाँ फिर से वही, यहाँ 120x को हमें ख़त्म करना है तो इसका साइन क्या है, प्लस का, तो हमें यहाँ प्लस लिखना होगा। प्लस का क्या लिखेंगे, 120, सिर्फ 120 लिखेंगे क्योंकि 120x से मल्टीप्लाई होकर यहाँ 120x आ जाएगा, है ना। और 120 जब -1 से मल्टीप्लाई होगा तो -120 आ जाएगा। और जब हम इसे घटाएंगे तो ये प्लस है तो लिखा हुआ है, तो इसका साइन चेंज होगा तो यहाँ माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, सिर्फ साइन चेंज हो जाता है घटाने में। तो 120x ने माइनस के 120x को मार दिया, माइनस के 120 ने प्लस के 120 को भी मार दिया, तो क्या बचा, 0, है ना। तो ये सॉल्व हो गया हमारा, रिमाइंडर 0 आ गया। तो यही हमारा आंसर है जो ऊपर लिखा हुआ है।